Hi everyone, welcome back to my channel. फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही हेल्पफुल रिव्यू और ये रिव्यू है dosa इंस्टेंट मिक्स का और इसका ब्रांड नेम भी आपको जल्दी ही बताऊंगी, लेकिन ये बात क्लियर कर दूं कि ये MTR dosa instant mix बिल्कुल नहीं है, क्योंकि एमटीआर के dosa मिक्स से मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुई थी। तो ये है haldiram's का dosa इंस्टेंट मिक्स। तो गाइज़, जो MTR की मैं बात कर रही हूँ उसका जो dosa होता है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और थिक बनता है, जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, तो इसलिए मैंने ये परचेज़ किया है। इसी वजह से जो क्वांटिटी है ये देखिए 200 ग्राम्स का मैंने पैक लिया है, जो 10 से 12 डोसे बनाएगा अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग टू देम। लेकिन इजीली अगर मैं कहूँ तो 9-10, मतलब 8-9 डोसे ही अच्छे से बन पाते हैं। तो क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही थी तो मैंने छोटा पैक लिया, एक बड़ा पैक भी अवेलेबल था, वो थोड़ा और रीज़नेबल था because जहाँ तक मुझे याद है वो था 95 का 400 या 450 ग्राम्स, तो वो और ज़्यादा रीज़नेबल पड़ता। लेकिन क्योंकि मैं पहली बार ट्राई कर रही हूँ तो मैंने छोटा पैक लिया है। पैकेजिंग बिल्कुल सिंपल सी है, सारी चीज़ें इस पे मेंशन्ड है, पीछे से देख लेते हैं। थ्री स्टेप्स गिवन है। फर्स्ट स्टेप में आपको बैटर रेडी करना होता है, सेकंड में फ्राई करना होता है, थर्ड में सर्व करना होता है। तो बहुत इजी है, सारी चीज़ें मेजरमेंट सब पीछे गिवन है, इंग्रेडिएंट्स भी दिए हुए हैं, एलर्जेंट एडवाइसेस भी दी हुई हैं कि ये वीट कंटेन करता है या जो भी चीज़ें हैं, तो वो पढ़ के उस अकॉर्डिंग ही इस प्रोडक्ट को यूज़ करें अगर आपको कुछ चीज़ों से एलर्जी होती है तो। तो अब हम बात करेंगे किस तरीके से हम बैटर बनाएंगे, क्या मेजरमेंट्स लेंगे। तो इसमें पीछे पूरी मेजरमेंट ली हुई है और बैटर मैं आपको रेडी करके दिखाऊंगी, बट मैं पूरा प्रोसीजर नहीं, मतलब स्प्रेड करने का और ये सब नहीं दिखा दिखा पाऊँगी because you know एक हाथ से मैं कैमरा हैंडल कर रही हूँ तो डिफ़िकल्ट हो जाता है। और जो रिज़ल्ट्स हैं वो ज़रूर आपसे शेयर करूँगी कि रिज़ल्ट्स कैसे रहे। सो, ये देखिए बैटर मैंने रेडी कर लिया है और बैटर रेडी करने के लिए इसमें मैंने धीरे धीरे करके पानी ऐड किया जब तक ये इस कंसिस्टेंसी पे नहीं पहुंच गया। थोड़ा सा आप पतला करेंगे तो भी चलेगा, बट उससे क्या होगा फिर वो पूरा फैल जाता है, तो वैसा बनता है जो वो you know बीच में होल्स होल्स वाला जो dosa होता है। तो इस तरीके का बैटर है जिसको हम रेस्ट करने के लिए लग, रख देंगे पाँच से सात मिनट, क्योंकि इसके अंदर सारी चीज़ें ऑलरेडी एडेड हैं, तो ये थोड़ा सा फर्मेंट या राइज हो जाएगा ताकि हमारा जो dosa है वो थोड़ा अच्छा बने। और जो इसका जो फ्रेगनेंस है बिल्कुल रियल जो बैटर है वैसी ही है।
ये देखिए गाइस, मैंने लो हीट पे था मेरा तवा और मैंने dosa को जो है बैटर को जो है स्प्रेड कर दिया है। और जो फ्रेगनेंस है बैटर की बिल्कुल वैसी आ रही थी जैसे हम प्रॉपर राइस और दाल का बैटर प्रिपेयर करते हैं फर्मेंट करके घर पे। तो अब मैं आपको दिखाऊंगी कि ये अच्छे से क्रिस्पी होता है या नहीं, कुक होता है या नहीं, और हटाने में इजी है या नहीं है। ये देखिए जैसे ही कुक हुआ हमारा जो dosa है अपने आप ही हल्का सा ऊपर उठ गया है। That means हमें इसको हटाने में कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी।
हल्का सा मैं आपको उठा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कैसे जाली है और कितना क्रिस्पी लग रहा है, ये बिल्कुल बाहर के डोसे जैसा बना है। पर मैं इसको थोड़ा सा और कुक करूँगी। ये देखिए जो हमारा dosa है वो ब्राउन होना शुरू हो गया है, गोल्डन ब्राउन, और जल नहीं रहा है। मैंने इसको जानबूझ के हाई फ्लेम पे मैं इसको थोड़ा सा क्रिस्पी करने के लिए कर रही हूँ। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अच्छा dosa तभी बनता है जब आपको ऊपर से जो लेयर है वो थोड़ी थोड़ी ब्राउन होनी दिखाई पड़ती है। सो गाइस, मेरे अकॉर्डिंग अब dosa रेडी हो चुका है और ये देखिए इसको तो मैं हाथ से ही हटा सकती हूँ। I wish I could you know let you touch this dosa. ये देखिए, तो आवाज़ भी हल्की सी आपको आई होगी। तो बहुत क्रिस्पी बना है और बिल्कुल पतला बना है। और यही बात पे कंपैरिजन की कर रही थी MTR का जो dosa बनता है उससे, बिकॉज़ जो MTR का dosa अगर आपने यूज़ किया है तो बहुत मोटा बनता है, बहुत सॉफ्ट बनता है, क्रिस्पी बिल्कुल भी नहीं बनता है और मुझसे तो वो टूट ही जाता है। तो ये जब मैंने यूज़ किया तो you know ये मेरा फेवरेट हो गया और मैं दोबारा तो MTR कभी परचेज़ नहीं करूँगी। अगर आप इंस्टेंट मिक्स ख़रीदना चाहते हैं डोसे के लिए तो आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए haldiram का ये dosa इंस्टेंट मिक्स। और मेरा dosa हो चुका है ready, so I will just log out. और ये देखिए मसाला भी रेडी है डोसे की फिलिंग के लिए। अगर आप मसाले की या SAMBHAR की वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी और आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। I hope you like the video and thank you so much.